नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है बिवेक भारत द्वाज आप देख रहे हैं हमारे चैनल टेक्नलोजी विद बिवेक जहां मैं मोबाइल और कंप्यूटर टेक्नलोजी से जुड़े हुए काफ़ सारी वीडियो से लेकर आता रहता हूं मैं अगर आप हुमारे चैनल पर दोस्तों आज करते हैं आप ने यह सीरी स डेखी रोग्राम मेंस एक्टी और दोस्तो यह सूरत में प्रोमोशन वीडियो नहीं क्योंकि प्रोग्राम इजद्ध जब से यह आप को 3-4 languages के जो app दे रहा है काफी अच्छे app है beginners के लिए और दोस्तों खास कर उन लोगों के लिए जिनके पास computer नहीं है और जो लोग mobile से programming सीखना चाते हैं शुरवाती level पर उनके लिए दोस्तों आज हम लेकर आए हैं python जो कह सकते हैं language के लिए आपको जाना है program is RAM और यहां पर आप देख रहा है यह जो आपको दिख रहा है learn python program is education हमने इसको इंस्टॉल कर लिया है आप इसको जहां से जो इंस्टॉल करने के बाद और open करेंगे open करने के बाद दोस्तों आप अपने gmail id से login कर सकते हैं अलग से id बना सकते हैं और दोस्तों आप यहां पर जो एक course दे रखा है आप course complete कर सकते हैं पूरे python का आपको सिखाय जाएगा देखिए हम आपको दिखाय देते हैं यहां जो मैंने अभी left छोड़ा हुआ है input और output पर अब शुरू करते हैं हमने getting started और variables and literals सीख लिए है input output पर जाने के बाद दोस्तों देखी यह आपको इस तरीके से description यहां देते हैं it's a common task in programming to take input from the user and display data on our screens दोस्तों इसी तरीके से आप next करेंगे तो आपको यहां दिखाय जाएगा कि print करने के लिए कौन सा function यूज किया जाता है उसका output क्या आता है आप खुद भी यह try कर सकते हैं और इसी तरीके से दोस्तों देखें यह प्रेंट variables प्रेंट कराने के लिए आपने एक variable लिया एक वहाँ पर five value को प्रेंट कराया output में five आया है इसी तरीके से आपने दूसरे variable में hello लिया है और यह इस तरीके से यहाँ पर hello print हो गया है तो दोस्तों यह आप next करते जाएंगे और इस तरीके से जो है आपको सीखने मिलेगा कि आप programming language python के कह सकते हैं regards में किस तरीके से कर सकते हैं यह देखिए पूरे दोस्तों topics दे रखे हैं करने के लिए यहाँ पर आप examples देख सकते हैं काफी सारे examples हैं आपको यह number of examples 44 examples आप देख पा रहा है जो आपको python language में दिए गया है दोस्तों beginners level पर यह काफी अच्छी चीज है जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं यह जो अलग-अलग programs दे रखे हैं मैं आपको यह 10th number का program दिखा देता हूँ check if a number is odd और even हम यहाँ click करेंगे तो दोस्तों जो 2 से divisible हो जाएगा वो even कहलाता है जो नहीं होगा वो odd होगा हम next पर जाएंगे यह आप programming code देख रहे हैं हमने नम जो है एक variable लिया है और उसके अंदर हमने इंटीजर इंपूट कराएंगे हम number यूजर से हम number लेगे और उस number को हम divide करके देख रहे हैं इंटर नमबर हमने एंटर करती है यहां पर 57 और हम जैसे ही रन करेंगे तो देखिए दोस्तों आ गया है 57 और तो यह आप देख लीजिए यह चोटा सा रन कर सकते हैं और उसका output जो है यहां side वाले टैब में आ जाएगा इस तरीके से दोस्तों यहां जो challenges है आप उनको भी unlock कर सकते हैं आप यहां पर अपने programs को lesson को easily save कर सकते हैं तो दोस्तों यह भी इस जो हम सीरीज चला रहे है application की उसमें एक काफी अच्छा एप साबित हो सकता है खासकर उन students के लिए उन लोगों के लिए जो पाइफन सीखने में ड्रस्ट रखते हैं और इनके पास अगर computer नहीं है तो वह basic जो knowledge है अपने mobile application से इस app को download करके जो है पाइफन को सीख सकते हैं मैं आशा करता हूं दोस्तों आपको यह वीडियो समझ आया होगा इस वीडियो को जाता स्याधा शेयर कीजिए जिन लोगों को पाइफन सीखना है आप comment के माध्यम से मुझे बता सकते हैं और किस तरीके की टेप कर सकते हैं मेरा नाम है तुभी